ठीक है, इंडिया प्लास्टिक पैक्स किन दो के मध्य की संयुक्त पहल है? एक तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ हो गया और दूसरा सी आई आई, अर्थात कि world wide fund for nature natural India, ठीक है, nature world wide fund for nature India, और दूसरा सी आई आई अर्थात कि भारतीय उद्योग परिसंघ। इन दोनों की क्या है, एक संयुक्त पहल है इंडिया प्लास्टिक पैक्स। अब बात हो रही भारतीय उद्योग परिसंघ की, तो इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है ये भी ध्यान रखिएगा, आर दिनेश होगा। और बात कर रहे खादी ग्राम उद्योग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, मनोज कुमार, इनका भी नाम ध्यान रखिएगा। सवाल आया था पूना पैक्ट कब हुआ था, ठीक है, तो पूना पैक्ट भी ध्यान रखिएगा 1932 में हुआ, तो इससे रिलेटेड सवाल गांधी इरविन समझौता कब हुआ था, 4 मार्च 1931 को ये हुआ था। तो सवाल ये भी ध्यान में रखिए कि सांप्रदायिक पंचायत कब और किसने शुरू किया था, 1932 में, कौन, रामजी मैकडोनाल्ड, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। अब आइए अनुच्छेद से सवाल आया था कि राष्ट्रपति का जो होगा, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ये अनुच्छेद किसमें है, तो बावन में। तो तिरपन भी ध्यान रखिएगा कि राष्ट्र संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में होती है, अनुच्छेद तिरपन में है। राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन में है। राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि अनुच्छेद पचपन में, ये भी ध्यान रखना है आपको। साथ ही साथ राष्ट्रपति के द्वारा शपथ अनुच्छेद साठ में है। राष्ट्रपति में महाभियोग इकसठ में है, अनुच्छेद इकसठ में है। राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति है अनुच्छेद बहत्तर में। राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद 123 के तहत। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेगा कब, किस आधार पर, अनुच्छेद 143 में ये लिखा हुआ है। सवाल आपका आया प्लासी का युद्ध कब होता है? प्लासी का युद्ध होता है एक सत्रह सौ सत्तावन में, और इसका नेतृत्व कौन करता है अंग्रेज की तरफ से, रॉबर्ट क्लाइव। तो आपको बक्सर की भी याद रखना है कि बक्सर का युद्ध कब होता है, सत्रह सौ चौंसठ में। इसका अंग्रेजों का जो नेतृत्व किसने किया था, हेक्टर मुनरो ने किया था, ठीक है। फिर देखिए सवाल आपके कहाँ से आए, भाग भाग से आए, ठीक है, संविधान के अनुच्छेद से आए, आपके अनुसूची से आए, आपके उसके भाग पूछ लिया गया, जैसे कि नीति निर्देशक तत्व किस भाग में है, भाग चार में है। अनुच्छेद कौन सा है, छत्तीस से इक्यावन। तो अनुसूची आपसे पूछ लिया गया, अनुसूची चार क्या है, इसमें क्या है, तो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का प्रतिनिधित्व का वर्णन है अनुसूची चार। तो ये भी तो अनुसूची आप पूरा रट लीजिएगा, जितने भी यहाँ बारह अनुसूची वो रट लीजिएगा, भाग इसके पूरे रट लीजिएगा, अनुच्छेद भी कोशिश कीजिएगा रट लेने के लिए, एग्जाम में आ रहा है। सूरजकुंड मेला 2022 कहाँ हुआ, ठीक है, ये भी सवाल आया है, इससे सवाल बना है फरीदाबाद हरियाणा में। तो पूछा कि इसकी, इसका जो है अतिथि राष्ट्र कौन है, उज्बेकिस्तान। फोकस्ड कंट्री कौन है, जम्मू कश्मीर, ठीक है। फिर करंट अफेयर से क्या सवाल बनता है कि पीएम डिवाइन योजना का संबंध किस क्षेत्र से है, तो नॉर्थ ईस्ट भारत के उत्थान से है, ये ध्यान रखिएगा। तो एक सवाल और भी ध्यान रखिएगा कि रैंप योजना किस मंत्रालय की पहल है, पहले तो एमएसएमई मंत्रालय, ठीक है, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस मंत्रालय का एक पहले, और इसकी, इसमें किसकी बढ़ावा देना, तो एमएसएमई की को बढ़ावा देना। फिर सवाल आया कि पर्वतमाला योजना का संबंध किससे है, तो रोपवे जो है ना, रोपवे को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, रोपवे का, रोपवे को बढ़ावा देने के लिए नेक्स्ट सवाल आया आपका कि प्रो कबड्डी लीग किसने जीता? ध्यान रखिए, दिल्ली दबंग ने जीता। संतोष ट्रॉफी किसने जीता? केरल ने। किसको हराकर? पश्चिम बंगाल को। तो ऐसे सवाल आपके एग्जाम में बने हैं। रणजी ट्रॉफी तो किसने जीता? तो मध्य प्रदेश, ये ध्यान रखिएगा। आईपीएल से सवाल आया है तो आईपीएल वाला भी ध्यान रखिएगा। आईपीएल 2022 किसने जीता? गुजरात टाइटंस ने। किसको हराकर? राजस्थान रॉयल्स को हराकर। फिर आईसीसी महिला वर्ल्ड कप किसने जीता? ये भी ध्यान रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया ने। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 के विजेता कौन? ये सवाल आया हरियाणा का। राष्ट्रीय ई विद्या एप्लीकेशन कार्यक्रम को लागू करने वाली देश की पहली विधानसभा कौन? ये सवाल आया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैंने पहले भी बताया था वीडियो में और अब पीडीएफ में भी लिखा हुआ है। नागालैंड इसका आंसर होगा। तो नागालैंड से बनने वाले दो चार सवाल ध्यान रखिएगा। हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ का है? नागालैंड का। माउंट सारामती कहाँ है? तो माउंट सारामती नागालैंड में है, ठीक है। अब आइए देश की पहली पेपरलेस हाईकोर्ट कहाँ की? केरल हाईकोर्ट, ये भी ध्यान रखिएगा। सवाल ये आपका आया वैक्सीन से, डीएनए आधारित कोविड नाइन्टीन की पहली वैक्सीन का नाम क्या है? ठीक है, डीएनए आधारित कोविड नाइन्टीन की पहली वैक्सीन का नाम है जैकोव डी। कौन सी कंपनी ने इसको बनाया? जायडस कैडिला कंपनी ने बनाया। तीन डोज वाली ये वैक्सीन है। तो कोवैक्सीन भी ध्यान रखिए, ये भी सवाल पूछा गया है। ये सवाल ये सवाल आपके एग्जाम में आए हैं। कोवैक्सीन ये इसको किस कंपनी ने बनाया है? तो भारत बायोटेक कंपनी हैदराबाद की कंपनी ने बनाया है, दो डोज वाली ये है। तो कोविशील्ड भी ध्यान रखिएगा किसने बनाया? Serum institute of India Pune ने बनाया है, दो डोज वाली ये वैक्सीन है, ठीक है। कोशिका की ऊर्जा इकाई किसको कहा जाता है? एटीपी को कहा जाता है। ये सवाल एग्जाम में आया है। और बात करते हैं पैलेट कन किसको किसको कहा जाता है? राइबोसोम को। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, ये सवाल आया था। सबसे छोटा कोशिकांग क्या है? राइबोसोम। तो राइबोसोम से दो तीन बातें, इसे पैलेट कन कहते हैं, प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, सबसे छोटा कोशिकांग है। और मैं बात करूँ यहाँ पे power house of cell exam में आया, किसको कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। संविधान संशोधन से सवाल आया कि छियासीवा संविधान संशोधन कब होता है? 2002 में होता है। छियासीवा संविधान संशोधन द्वारा कौन सा अनुच्छेद जुड़ता है? अनुच्छेद 21 और ग्यारह जो इसमें मौलिक कर्तव्य इसी अनुच्छेद के द्वारा जो है इसमें जोड़ा गया, ये भी ध्यान रखिएगा। राइट टू एजुकेशन कब का है? 2009 का है, ये सवाल एग्जाम में आया है। वर्तमान में शिक्षा किस अनु किस सूची का विषय है? ध्यान में रखिएगा, समवर्ती सूची का विषय है। कौन से संविधान संशोधन? तो बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत। एनईपी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 किस समिति की सिफारिश पे आती है? कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिश पे आती है, ये ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। शिक्षा का मैग्ना कार्टा वुड डिस्पैच कब आया था? अठारह सौ चौवन में, डलहौजी के समय आया था। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में, ये सवाल एग्जाम में पूछा गया। सिरका में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल या एसिटिक अम्ल होता है या इसका दूसरा नाम है विनेगर। तो सवाल एग्जाम में पूछा गया खट्टे पदार्थ में कौन सा अम्ल होता है? सिट्रिक अम्ल। तो अम्ल से भी दो चार सवाल ध्यान में रखना है, जैसे कि टमाटर में कौन सा अम्ल होता है? Oxalic acid. एसिटिक एसिड का सूत्र पूछ लिया गया, ध्यान रखिएगा C H three C double O H. तो सेब में कौन सा अम्ल होता है ये भी ध्यान रखिएगा, मैलिक अम्ल होता है, मैलिक एसिड। दूध में होता है लैक्टिक एसिड। लोकसभा में सांसदों की कार्रवाई जानने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च हुआ, ये सवाल एग्जाम में आया है, ध्यान रखिएगा डिजिटल सांसद।
तो ये भी ध्यान रखिए कि सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। और ये कहाँ के से सांसद हैं? कहाँ से लोकसभा सांसद हैं? तो कोटा बूंदी से ये लोकसभा सांसद हैं। सवाल आया हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है? अपचयन, जिसको कहते हैं इंग्लिश में रिडक्शन। तो ऑक्सीजन का अलग होना क्या कहलाता है? इसको भी अपचयन कहा जाता है, रिडक्शन। तो हाइड्रोजन का अलग होना क्या कहा जाता है? इसको ऑक्सीजन, ऑक्सीकरण कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है? यहाँ पे ऑक्सीकरण होगा, अर्थात ऑक्सीडेशन होगा। तो सवाल ऐसे ऐसे एग्जाम में आए हैं साइंस से। तो महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती कब मनाया गया था? तो 2019 में। क्यों? क्योंकि महात्मा गांधी का जन्म होता है अठारह सौ उनहत्तर में। अब इसको ऐड कीजिएगा तो दो हज़ार उन्नीस में पहुंच जाएगा डेढ़ सौवीं जयंती पर, ठीक है। स्वच्छ भारत मिशन कब शुरू हुआ था? ये सवाल एग्जाम में आया था दो अक्टूबर 2014 को। अब देखिए यहाँ पे फिर से देखिए प्रतिरोध से सवाल आए आपके एग्जाम में। आर वन का वैल्यू टू थ्री फोर का वैल्यू दिया था। श्रेणी क्रम में इस बार पूछा, श्रेणी क्रम में क्या होता है formula? R equal to R one plus R two plus R three plus R four. बस वैल्यू रखना आपको, वैल्यू जब मिल जाएगा तो आपको उससे क्या पूछा, धारा पूछ लिया है। धारा का धारा का कौन सा फार्मूला लगेगा? वी बराबर I R. तो आई की वैल्यू पूछा है तो आई को I equal to क्या आ जाएगा? वी बटा आर, दो बटा बारह, सॉरी छः बटा बारह, क्योंकि वोल्ट तो दिया हुआ है आपका, तो बारह हो जाएगा, वन बटा टू एम्पियर इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए सवाल क्या आया कि साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर। किसके लिए? तो गीतांजलि के लिए इनको ही मिला था। और कब? तो उन्नीस सौ तेरह में। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? अमर सेन, ये भी ध्यान रखिएगा। अमृता देवी बिश्नोई ने किसके संरक्षण के लिए प्राण त्याग दिए थे? खेजड़ली वृक्ष के संरक्षण के लिए, ठीक है। तो इनका संबंध पर्यावरण संरक्षण से ध्यान रखिएगा। चिपको आंदोलन का संबंध किससे है? सुंदरलाल बहुगुणा का, जिनका हाल ही में निधन भी हो गया। उत्तराखंड का यह आंदोलन है जो कि पेड़ों की कटाई की रोक के लिए आंदोलन था। तो सवाल आपके क्या बना, लेंस से रिलेटेड सवाल बना, फोकस दिया हुआ है तो आपकी इसकी क्षमता बताना है। तो पता है आपका फोकस कितना दिया हुआ, पच्चीस सेंटीमीटर। तो आपको पहले तो क्या होता है, P equal to one by F होता है। तो एफ क्या होता है, हमेशा क्या होता है, ये मीटर में होता है। तो पहले तो सेंटीमीटर से आपको मीटर में यहाँ पे कन्वर्ट करना होगा। अब उसके बाद क्षमता का फॉर्मूला आता है one by F, P equal to one by F value रखिएगा, आपके आंसर आ जाएंगे, ठीक है, आपके क्या आंसर आ जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे थोड़ा ठीक है, पच्चीस सेंटीमीटर है, ठीक है, इसको मीटर में चेंज कीजिएगा तो क्या आएगा, जीरो दशमलव दो यहाँ पे मीटर आएगा, ठीक है। चलिए, और आंसर हो जाएगा चार डायोप्टर। राज्यसभा की सीटों की सीटों का आवंटन किस अनुसूची में है? अनुसूची चार, ये सवाल आया था। सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक किस हैलोजन की, ये ध्यान रखिएगा, फ्लोरीन की होती है। मिशन इंद्रधनुष कब शुरू हुआ था, ये ये सवाल आया था एग्जाम में। टीकाकरण से संबंधित है योजना है और पच्चीस दिसंबर दो हज़ार चौदह को ये आती है। किसने अपना साइबर सिक्योरिटी हब बंगलुरु में शुरू किया है? आईबीएम कंपनी ने। अनुच्छेद सोलह में क्या लिखा है, ये सवाल एग्जाम में आया। सरकारी नौकरी में आरक्षण है। पचमढ़ी कहाँ, ये आया एग्जाम में, मध्य प्रदेश में है। यहाँ के राजकीय पशु बारहसिंघा यहाँ पाया जाता है। सवाल आया आपका कि पेप्सिन एंजाइम कहाँ से स्रावित होता है? अमाशय से, ये एग्जाम में आया है। ग्रामीण ओलंपिक का आयोजन कहाँ शुरू हुआ, ये आया एग्जाम में, राजस्थान में से है। और कुल इसमें कितने खेल है? छः खेल। देवेंद्र झाझड़िया को पद्म विभूषण दो हज़ार बीस मिला। तो ये क्या है? भाला फेंक के दिव्यांग खिलाड़ी हैं, राजस्थान के रहने वाले हैं। तो ऐसे सवाल एग्जाम में बना है। ऋग्वेद में कितने मंडल तथा सूक्त है ये ध्यान रखिएगा, दस मंडल और दस एक सौ एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। ऋग्वेद के तीसरे मंडल का संबंध किससे? गायत्री मंत्र से, जो कि सूर्य की सूर्य की उपासना से संबंधित है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में किसका उल्लेख है? पुरुष सूक्त, चार वर्ण इसमें, चार वर्ण इसका अर्थ होता है, ठीक है, इसमें चार वर्ण इसमें उल्लेख इसका। जबाल जबाल लोप ठीक है, जवालो उपनिषद इसमें क्या है भाई? तो इसमें चार आश्रम का इसमें उल्लेख किया गया है। सवाल देखिए कैसा कैसा है कि हाल ही में 250 वनडे विकेट लेने वाली पहली वाली विश्व की पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई? झूलन गोस्वामी। वर्ल्ड कप में भी सर्वाधिक विकेट इन्होंने लिया है। 200 वनडे मैच खेलने वाली दूसरी खिलाड़ी बन गई हैं। भारत की भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित हुआ? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। इकोलॉजी शब्द किसने दिया? अर्नेस्ट हेकल ने। इकोसिस्टम शब्द किसने दिया? टेंसरे ने। दस प्रतिशत ऊर्जा का नियम किसने दिया? लिंडेमान ने। महानदी कहाँ से निकलती है? बख्तर छत्तीसगढ़ से। तो ऐसे ऐसे सवाल आए हैं एग्जाम में। संविधान सभा के गठन का सर्वप्रथम विचार किसने रखा? तो मानवेंद्र नाथ राय, एम एन रॉय ने। सुनील छेत्री का संबंध किससे? फुटबॉल के खिलाड़ी हैं और दो हज़ार इक्कीस में मेजर ध्यानचंद अवार्ड से नवाजा गया, ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का स्थापना कब होता है? तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में। मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष थॉमस वॉक हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बैठक 2023 में कहाँ होगी? आपसे ध्यान दीजिएगा। सुपर कंप्यूटर परम परिवेगा को कहाँ स्थापित किया गया? आंसर हो जाएगा Indian Institute of Science Bengaluru, ठीक है। इसी तर्ज पे एक और सवाल ध्यान रखिएगा, सुपर कंप्यूटर परम गंगा को कहाँ स्थापित किया गया? आईआईटी रुड़की उत्तराखंड, ठीक है। ऐसे सवाल आपको एग्जाम में बन सकते हैं, कुछ ऐसे सवाल रिपीट भी हुए तो इस बात का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट सवाल जो आया है जीके से कि क्या भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। इजी सवाल था, आप लोग कर लिए होंगे। एक स्टेशन एक उत्पाद किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? रेल मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया है और केंद्रीय बजट 2022-23 में घोषित किया गया था। अगर आपने मेरी पीडीएफ ली होगी, अगर मेरी पीडीएफ दस हज़ार करंट अफेयर्स वाली अगर आपने लिया होगा तो उसमें ये क्वेश्चन बिल्कुल आपको जनवरी या फरवरी या मार्च वाले में मिल जाएंगे, है ना। तो आप ज़रूर पीडीएफ ले लीजिए जिन जो लोग पीडीएफ नहीं लिए। चलिए नेक्स्ट, पौधे में जाइलम का क्या काम है? जाइलम, ज से जाइलम और ज से जल, बस ये याद रखिएगा। अर्थात ये जल और खनिज लवण को पूरे पौधे में, ठीक है, जल से पूरे पौधे तक क्या करता है, ये पहुंचाता है। वहीं फ्लोएम की मैं बात करूँ तो फ्लोएम अर्थात भोजन, भोजन को पूरे पौधे में पहुंचाने का काम कौन करता है? फ्लोएम। फ से फल, फ से फ्लोएम, फल मतलब एक प्रकार का भोजन है, खाते हैं आप, ठीक है, इस से ट्रिक से याद रख सकते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जाइलम और फ्लोएम, ठीक है, जाइलम फ्लोएम से सवाल आया था तो ध्यान रखिएगा जाइलम तथा फ्लोएम कैसा उत्तक है, ये भी सवाल बन सकते हैं एग्जाम में कि ये कैसा उत्तक है, जटिल अस्थायी उत्तक है। देखिए सवाल क्या आया था, ध्यान रखिएगा करंट अफेयर से कि डब्ल्यू एच ओ का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का ट्रेडिशनल मेडिकल सेंटर कहाँ है? आंसर इसका होता है जामनगर, गुजरात, ठीक।
एक सवाल आया था जो कि बहुत ही सिंपल था, वायुमंडल की अनुपस्थिति में, ठीक है, आसमान कैसा दिखेगा? आसमान कैसा दिखेगा अगर वायुमंडल ना हो तो? सिंपल था, काला इसका आंसर होगा। किसान ऐप, देखिए किसान ऐप पूछ लिया गया था, किसान ऐप किसने लॉन्च किया था उत्तराखंड के लिए? तो आईआईटी रुड़की उत्तराखंड ने, ठीक है। परम अनंत, अगर परम परवेगा परम गंगा पूछा है तो परम अनंत भी ध्यान रखिएगा। परम अनंत सुपर कंप्यूटर को कहाँ स्थापित किया गया? गांधीनगर गुजरात में, ठीक है, गांधीनगर गुजरात में। परम शक्ति को भी ध्यान रखिएगा, सुपर कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया? खड़गपुर वेस्ट बंगाल अर्थात पश्चिम बंगाल। तो ये सवाल कौन सा आया था आपका, ध्यान रखिएगा यहाँ पे। फाइव जी टेस्ट बेड को किसने तैयार किया? आईआईटी मद्रास ने। ये सवाल आपसे पूछा गया था। ट्राई के, ठीक है, ट्राई के 25 साल पूरे होने पर पीएम मोदी द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। और अगर मैं बात कर लूँ ट्राई का फुल फॉर्म क्या होता है? Telecom regulatory authority of India के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? पी डी बघेला। अगर मैं पूछ लूँ कि इसकी स्थापना कब हुई थी? 1997, ये भी ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं, ठीक। सवाल आए यहाँ पे ध्यान रखिएगा, सती प्रथा का उल्लेख सर्वप्रथम किस अभिलेख में मिलता है? एरन अभिलेख में मिलता है। सवाल ये आया था कि हार्टफुलनेस अकादमी की स्थापना कहाँ हुई थी? हैदराबाद। और आंसर ध्यान रखिए, इसका आंसर होगा हैदराबाद। और किसके द्वारा? तो केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट सवाल देखिए, महिला क्रिकेट टीम के कोच वर्तमान में कौन है? तो रमेश पवार, ध्यान रखिएगा। ऐसे सवाल है तो पुरुष क्रिकेट टीम के कोच भी कौन है? राहुल द्रविड़। हालांकि अभी कोविड नाइन्टीन के कारण अभी ये नहीं है, इनके जगह पे क्या इंटरिम हेड कोच के रूप में किनको बनाया गया? बीवीएस लक्ष्मण को। हालांकि ये है इस जो पुरुष क्रिकेट टीम के जो हेड कोच हैं वो है राहुल द्रविड़ हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल में ध्यान रखिएगा, आईएससी, अगर सवाल महिला क्रिकेट टीम कोच का पूछा गया है तो आईएससी के अध्यक्ष भी ध्यान रखिएगा कौन है? ग्रेग बर्कले। कहाँ के हैं? ये न्यूजीलैंड के हैं। अगर आईएससी का मुख्यालय पूछ जाए तो जरूर बताइएगा, दुबई होगा। एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष कौन है? जैसा है। और मुख्यालय कहाँ है? कोलंबो, ठीक। बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सौरव गांगुली। अगर इसका मुख्यालय पूछ लिया जाए तो वानखेड़े स्टेडियम मुंबई याद रखिएगा। बिहू नृत्य, देखिए डांस से सवाल आया है, बिहू नृत्य कहाँ का है? तो असम का, सिंपल था। और एक सवाल यहाँ पे आया था, क्या असम का शास्त्रीय नृत्य जो, जो है कौन है, क्या है? तो ध्यान रखिए सत्रिया। और भारत का नवीनतम है। कुल शास्त्रीय नृत्य जो है ना, कुल क्लासिकल डांस टोटल भारत में कितने? आठ हैं। असम का जो सत, असम का जो है सत्रिय जो डांस है ये भारत का नवीनतम है। तो इससे क्या सवाल बना था, आगे देखते हैं, बात करते हैं। अम्बुबाची का मेला कहाँ लगता है? कामाख्या माता मंदिर असम में लगता है। और असम की प्रमुख नदी, नदी ध्यान रखिएगा कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी। और इसको नेपाल अर्थात नेपाल की राजधानी तिब्बत, तिब्बत में इसको क्या कहा जाता है? सांगपो कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी कौन कौन सी, जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि इसकी सहायक नदी भी पूछ लिया गया है। तो लोहित नदी हो गया, धनश्री, कामिंग, ये सब दो तीन नाम ध्यान रखिएगा, ठीक। तो सवाल आपको क्या पूछा था जरा देखिए, तमिल को, ठीक है, आपको मैंने बताया कि यहाँ पे जो टोटल कितनी भाषा, कुल शास्त्रीय भाषा अगर छः है तो सवाल यहाँ से आपसे पूछा कि तमिल को कब भारत की शास्त्रीय भाषा भाषा बनाया गया। एक तो ध्यान रखिए सबसे पुराना था, ठीक है, पहले आपको लॉजिक लगना चाहिए था सबसे पुराना क्या है, तमिल, और ये 2004 में, ठीक है, कब ये 2004 में इसको अपनाया गया था। और नवीनतम कौन है, तो नवीनतम उड़ीसा है, 2014 में इसको अपनाया गया, ठीक है। और कुल पूछ ले तो आपका कुल कितना है, तो आपका छः है क्लासिकल जो यहाँ पे आपकी जो लैंग्वेजेस हैं, ठीक है। हालांकि नाम क्या है, तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और उड़ीसा, ठीक है, ओडिया, ये छः नाम ध्यान रखिएगा। तो सवाल आपका ये आया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ध्यान रखिएगा कैसे घुमा कर पूछा है। सवाल तो वही है जो मैंने पीडीएफ में पढ़ा रखा, जो मैंने वीडियो में पढ़ा रखा है, जो मेरी पीडीएफ में है, बस घुमा कर सवाल पूछा था। भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति पूछ लिया गया आपका, सिंपल था, जगदीप धनखड़ हैं। अगर इसके पहले कौन थे, ठीक है, अगर इसके पहले कौन थे तो वेंकैया नायडू, ठीक। अगर सवाल पूछ लिया जाए जगदीप धनखड़ इससे पहले क्या थे, वो वेस्ट बंगाल के राज्यपाल थे। तो सवाल ध्यान रखिएगा, भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ये तो पूछ लिया, अनुच्छेद बावन पूछ लिया, तो ये भी ध्यान रखिएगा अनुच्छेद तिरसठ भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो भारत के पहले उपराष्ट्रपति का भी नाम ध्यान में रखिएगा, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और दो बार कार्यकाल किस उपराष्ट्रपति का रहा, तो ये दो नाम याद रखिएगा, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर हामिद अंसारी। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली, ये जो चार है ना, ठीक है, ये चार आपके, इस चार को किस संविधान संशोधन द्वारा अनुसूची आठ में जोड़ा गया है, ठीक है। कुल देखिए, अगर मैं पूछ लूँ, यहाँ पे पूछा जाए कि मूल संविधान में टोटल कितनी भाषा थी, चौदह, वर्तमान में कितनी है, बाईस। ये चार जो भाषा है ना, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, ये भाषा कब जोड़ी गई, तो अनुसूची आठ में जोड़ी गई है नाइन्टी टू संविधान संशोधन के द्वारा। तो ये सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए। संघ की भाषा, संघ की राजभाषा होगी, ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत है, तो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के अंतर्गत है, ये ऐसा सवाल आया था। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अगर सवाल भाषा से हिंदी भाषा तो, तो हिंदी भाषा का ध्यान रखिएगा दस जनवरी विश्व हिंदी दिवस, तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस भी ध्यान में रखिएगा चौदह सितंबर, ठीक। चलिए अब सवाल क्या आया था जरा देखिएगा यहाँ पर, ठीक है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना कब शुरू हुआ था, नौ मई 2015 को। लेकिन सवाल आपकी ये नहीं पूछा गया, आपका सवाल ये पूछा गया कि इसकी पात्रता कितनी होनी चाहिए, तो अट्ठारह से पचास वर्ष की आयु के सभी व्यक्ति। तो ये सवाल इस तरह से घुमा के पूछा जा रहा है। तो इसकी प्रीमियम राशि भी ध्यान रखिए चार सौ छत्तीस रुपये है। तो अटल पेंशन योजना कब शुरू हुआ था, एक मई 2015 को, ध्यान रखिए ये भी पूछा गया आपके एग्जाम में, योजना कब शुरू हुआ था। इसमें क्या है कि जिनकी आमदनी कम है और जिन्हें किसी भी तरह से पेंशन की सुविधा नहीं मिलती, ऐसे लोगों को साठ साल की उम्र की, साठ साल की उम्र के बाद हर महीने एक हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन मिलेगा। प्रीमियम राशि होगी बयालीस रुपये पर मंथ, है ना। चलिए भारत के पंचायती राज मंत्री वर्तमान में कौन है, ये भी ध्यान रखिएगा, गिरिराज सिंह है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन आपसे पूछा गया, कौन से अनुसूची में जोड़ा गया? ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ा गया। कब का अधिनियम है? 1992 का। कौन कब इसको लागू किया गया? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू किया गया। इसलिए 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। इसमें कुल कितने विषय? 29। कुल अनुच्छेद इसमें कितने? 16। कितने से कितने? 243 से लेकर 243 ओ। ठीक है, तो सवाल आपका ये वाला पूछ लिया गया, इसी में से आपका सवाल एक पूछा गया, अनुच्छेद 243 ई का संबंध किससे? तो पंचायत का कार्यकाल से होगा। पंचायती राज को लागू करने वाला पहला राज कौन था? गणगौर जिला राजस्थान का। कब? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। तो देखिए सवाल आपका क्या आया था कि कृष्णा नदी से, ठीक है, कृष्णा नदी का उद्गम कहाँ से हुआ था? महाबलेश्वर की पहाड़ी महाराष्ट्र से। तो कावेरी की उद्गम भी ध्यान में रखिए, कोडागू जिला कर्नाटक से। तो कृष्णा सागर बांध कहाँ पर, ये भी याद रखिए, कावेरी नदी के ऊपर, और ये भी कहाँ? कर्नाटक में। तो कावेरी नदी की सहायक नदी भी याद रखिएगा, हेमवती और कावेरी। गोदावरी गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? त्र्यंबकम की पहाड़ी नासिक महाराष्ट्र। तो ये भी ध्यान में रखना है आपको। तो सवाल देखिए, नदी से भी काफ़ी सारे सवाल काफ़ी सारे शिफ्ट में पूछे गए हैं, मीन्स कि काफ़ी सारे शिफ्ट में कुछ क्वेश्चन आपके नदी से भी रहे हैं। नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? अमरकंटक की पहाड़ी मध्य प्रदेश से। अलमाटी बांध कहाँ से? तो ये सवाल आया था आपके एग्जाम में, ठीक है। कृष्णा नदी के ऊपर कहाँ? कर्नाटक में। कृष्णा नदी की सहायक नदी ध्यान रखिएगा मूसी और तुंगभद्रा। मूसी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? ये भी याद रखिएगा, हैदराबाद। और इसे भारत में कब मिलाया गया था? भारत राज्य में, ठीक है, 1948 में ऑपरेशन पोलो के द्वारा। तो सवाल आपका आया था सरदार सरोवर बांध किस नदी पर? नर्मदा नदी, कहाँ? गुजरात में। धुआंधार जलप्रपात, ये सवाल आया था किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर। कहाँ? तो मध्य प्रदेश में। ओंकारेश्वर बांध कहाँ है? तो मध्य प्रदेश किस नदी के ऊपर? नर्मदा नदी के ऊपर। देखिए ये सवाल आया था साइंस से, दो सवाल ध्यान रखिएगा। अष्टक नियम किसने दिया? न्यूजी न्यूलैंड्स ने, ठीक है, इसको थोड़ा सुधार लीजिएगा, न्यूलैंड्स ने दिया था। और दूसरा त्रिक का नियम किसने दिया था? त्रिक का नियम दिया था डोबेनियर ने। और इसने क्या किया था कि पहले और, ठीक है, इसने क्या कहा था? इसने कहा था पहले और तीसरे तत्व का औसत वही होगा, ठीक है, पहले और तीसरे तत्व का औसत जो होगा वही दूसरे तत्व के द्रव्यमान के बराबर होगा। सुमित अंतिल, देखिए सवाल ऐसे पूछा कि सुमित सुमित अंतिल का संबंध किससे है? क्या खिलाड़ी हैं, पत्रकार हैं, स्पोर्ट मीन्स की बिजनेसमैन है, क्या है? ठीक है, तो ये खिलाड़ी हैं और भाला फेंक के पैरा खिलाड़ी हैं, ठीक है, पैरा खिलाड़ी हैं। और ध्यान रखिएगा टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है, बात अगर हम करें टोक्यो ओलंपिक में तो इन्होंने गोल्ड जीता था और पाँच gold total Tokyo Tokyo Paralympic में टोटल कितने गोल्ड जीते गए? पाँच। टोटल पता कितने? उन्नीस। सवाल ये भी किसी एग्जाम में पूछ लिया गया तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, पाँच गोल्ड, आठ आपका सिल्वर और छः क्या है आपके ब्रॉन्ज, ठीक, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज, ठीक। तो पाँच गोल्ड कौन कौन नाम याद रखिएगा। एक तो पहले की टोक्यो जो पैरालंपिक है ना, कौन से क्रम का है? सोलहवें क्रम का है। शुभंकर क्या है? सुमेटी। और इंडिया की रैंक इसमें क्या है? ट्वेंटी फोर्थ। और फ़र्स्ट स्थान पे, पहले स्थान पे कौन है? चाइना, ठीक है। तो ये पाँच नाम याद रखिए, अवनी लखेरा शूटिंग से, सुमित अंतिल भाला फेंक से, मनीष नरवाल शूटिंग से, प्रमोद भगत बैडमिंटन से और कृष्णा नागर भी बैडमिंटन से। ये पाँच जो थे ना गोल्ड वाले हैं, ठीक है। स्माइल योजना, ठीक है, स्माइल योजना कब शुरू होता है? बारह फरवरी 2022 को। ये सवाल आया था एग्जाम में, ध्यान रखिए, बारह फरवरी 2022 को स्माइल योजना आती है। सामाजिक एवं न्याय अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र सिंह द्वारा इस, इसको उद्घाटन किया गया, इसको शुरू किया गया और उद्देश्य क्या है? ट्रांसजेंडर और भीख मांगने वालों के उत्थान के लिए। तो स्मॉल का फुल फॉर्म याद रखिए, support for marginalised individuals for livelihood and enterprise, ठीक है। अब बात टोक्यो पैरालंपिक हो गई तो टोक्यो ओलंपिक से भी रिलेटेड कुछ सवाल जानेंगे। टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक भारत ने कितने जीते, तो ये सवाल आ गया था इस तरह से घुमाकर। अगर आपको पता है कि वन टू फोर, ठीक है, वन टू फोर याद रखिएगा, एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज, तो डेफिनेटली आप इसका आंसर कर लेते हो। मैंने मेरे पीडीएफ में सारे इकट्ठे लिखे भी है, टोक्यो ओलंपिक हो गए, टोक्यो पैरालंपिक हो गए, मेजर ध्यानचंद हो गया अवार्ड, तो जितने अवार्ड है सब लिखा गया। टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कुल कितने पदक जीते? सात, एक गोल्ड, दो सिल्वर, सात, चार ब्रॉन्ज, ठीक है। टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल विजेता कौन है? ये चार नाम याद रखिएगा। एक तो हो गए गोल्ड में कौन? नीरज चोपड़ा, ठीक है, भाला फेंक से सतासी दशमलव अंठानवे मीटर, ठीक है, अंठावन मीटर, ध्यान रखिएगा। दो सिल्वर में, सिल्वर में कौन? तो रवि दहिया कुश्ती से, मीराबाई चानू रेसलिंग से, ये दो लोग हो गए, यहाँ पे चार लोग हो गए, ठीक है। और एक जो हो गए, एक हो गए नीरज चोपड़ा, है ना, एक हो गए नीरज चोपड़ा, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि टोक्यो ओलंपिक कौन से क्रम का था ये खेल? इस बार थर्टी टू क्रम का था, रैंक भारत की अड़तालीसवां और शुभंकर मीराबाई चानू पहले स्थान पर कौन है? यूएसए, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि देखिए सवाल ये आया था आपका, ध्यान रखिएगा, पारसी धर्म का समाचार पत्र राब्ता गुफ्तार, ठीक है, पारसी धर्म का समाचार पत्र कौन सा है? राब्ता गुफ्तार। और ये किसकी, ये किसका पत्रिका समाचार पत्र था? दादा भाई नौरोजी का, ये भी ध्यान रखिएगा। सोम प्रकाश किसकी पत्रिका थी? ईश्वर चंद्र विद्यासागर की। और याद ये भी रखिएगा कि विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित किसने किया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। मिरातुल अखबार संवाद कौमुदी किसकी पत्रिका है? राजा राम मोहन राय की, ध्यान रखिएगा। केसरी का, केसरी तथा मराठा किसकी पत्रिका है? बाल गंगाधर तिलक की। प्रबुद्ध भारत किसकी पत्रिका है? स्वामी विवेकानंद की। अल हिलाल किसकी पत्रिका है? अबुल कलाम आजाद की। तो मूक नायक किसकी पत्रिका है? भीमराव अंबेडकर की। हजर हरिजन किसकी पत्रिका है? महात्मा गांधी की। कॉमन सिविल एनी बेसेंट की। सवाल आपसे पूछ लिया गया तो मोपला विद्रोह कब हुआ था? केरल, ध्यान रखिएगा। पाइका विद्रोह तो दिया, ये भी ध्यान रखिए ओडिशा में। संताल विद्रोह छोटा नागपुर का पठार झारखंड में। कुका विद्रोह पंजाब में। खेलो इंडिया, देखिए सवाल यहाँ पे ये आया था, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 कहाँ हुआ? बंगलुरु कर्नाटक में। और कौन सा ये खेल था? दूसरा खेल था। पहला कौन? तो पहला कहाँ हुआ था? ओडिशा में। दूसरा हुआ बंगलुरु कर्नाटक में।
ठीक, और इसमें जीता कौन? जैन यूनिवर्सिटी बंगलुरु का। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 कहाँ हुआ? पंचकुला, हरियाणा। इसमें ये चौथे क्रम का था, याद रखिए शुभंकर धाकर इसका है, पहला स्थान रहा इसमें हरियाणा का। अच्छा, इसका जो शुभंकर भी ध्यान रखिएगा, इसका शुभंकर है, ठीक है, इसका शुभंकर वीरा, ठीक है, इसका शुभंकर वीरा था, ये भी ध्यान रखिएगा। छोटा नागपुर पठार किस लिए प्रसिद्ध है? लोहा तथा खनिज खनिजों के भंडार के लिए। कहाँ है? झारखंड में। तो सवाल ध्यान रखिएगा, ओजोन परत का क्षरण किसके कारण होता है? सी एफ सी अर्थात क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा। ओजोन की मापने की इकाई क्या है? डॉप्सन। ओजोन परत की क्षरण के लिए, संक्षारण के लिए एक प्रोटोकॉल होता है जिसका नाम है क्या? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। कनाडा में हुआ 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को, इसलिए 16 सितंबर को क्या मनाया जाता है? ओजोन संरक्षण दिवस मनाया जाता है। ओजोन परत की क्षरण की खोज किसने की थी? फोरमैन ने किया था। किस तट पर लौटते हुए, देखिए सवाल ये आया था एग्जाम में, ठीक है, ये आया था एग्जाम में, किस तट पर लौटते हुए मानसून से बारिश होती? कोरोमंडल तट। और ये कोरोमंडल तट किसको कहते हैं? तमिलनाडु को, ठीक है, कोरोमंडल तट तमिलनाडु को, ठीक है, याद रखिएगा ये वाला आपका तट हो गया कोरोमंडल। और केरल का जो तट है इसको कहते हैं को, ये हो गया कोरोमंडल। उसके बाद ये यहाँ पे गोवा वाला जो क्षेत्र होता है इसको कोंकण बोलते हैं, कोंकण, और यहाँ पे इसको कहते हैं मालाबार, ठीक है, ये तीन नाम ध्यान रखिएगा। अल नीनो की अगर बात करते हैं कि अल नीनो क्या है? गर्म जलधारा जिससे मानसून पर निगेटिव प्रभाव पड़ता है। और ला नीनो कैसी है? ठंडी जलधारा है जिससे मानसून पर पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है। मावठ क्या भाई? सवाल ध्यान रखिए, ये आता है एग्जाम में। सर्दी में जो बारिश होती है उसे मावठ कहते हैं, गोल्ड ड्रॉप कहते हैं। और ये किसकी, किस फसल के लिए सर्वोत्तम होती है? तो रबी फसल के लिए होती है। रबी फसल कौन कौन? चना, राई, गेहूँ, मटर, जौ, सरसों, आलू, ठीक है, ये चार पाँच छः नाम याद रखिएगा। ये सवाल देखिए आया था एग्जाम में, बारी दाव क्षेत्र किसके बीच बनता है? तो ध्यान रखिए जब दो नदी के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं? बारी दोआब कहते हैं। बारी दोआब क्षेत्र मीन्स कि दोआब क्षेत्र कहते हैं, तो बारी दोआब किस क्षेत्र के बीच बनता है? तो ब्यास और रावी नदी के बीच में। रचना दोआब किस क्षेत्र के बीच में बनता है? रावी और चिनाब के बीच में, ठीक है। चलिए, और छह दोआब क्षेत्र किसके बीच में बनता है? तो झेलम तथा रावी के बीच में। बिस्ट दोआब क्षेत्र किसके बीच में बनता है? ब्यास और सतलज नदी के बीच में। तो देखिए न्यूमेरिकल से एक सवाल बना था कि गोलीय दर्पण की वक्रता दी बारह सेंटीमीटर है तो फोकस दूरी ज्ञात करना है। तो सिंपल है, फोकस दूरी का फॉर्मूला था एफ बराबर आर बाई टू, are का वैल्यू यहाँ पे बारह सेंटीमीटर दिया हुआ है, डिवाइडेड बाई टू, तो छः सेंटीमीटर इसका आंसर आ जाएगा। भारतीय मानक समय रेखा कितना होता है? साढ़े बिरासी डिग्री। कहाँ से? नैनी, मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश से निकलती है, पाँच राज्यों से होकर गुजरती है, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा। देखिए सवाल फेफड़ा से भी आया था, ठीक है, जो फेफड़ा होता है हमारा, ठीक है, फेफड़ा जो होता है तो इसमें जो क्या एक कूपी, एक इसको यहाँ पे नंबरिंग करके पूछा था कि आपको वन टू थ्री, तो ये थ्री में क्या है, तो इसको कहते हैं कूपिका, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एल्वोलोई, ठीक। तो इसका काम एक्चुअल में है क्या, सवाल तो आपको ये आता है, लेकिन ये भी जाने कि गैसों का विनिमय करता है और फेफड़ा, मानव फेफड़ा की इकाई है ये कूपिका, ठीक। और किडनी की आपको पता है किडनी की इकाई क्या है, नेफ्रॉन। तो
केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 1 जनवरी 2022 को 100 दिवसीय पढ़ाई अभियान डैश का शुभारंभ किया। इसका नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा पढ़े भारत अभियान। ध्यान रखिएगा, इसमें छात्रों के सीखने की शिक्षा में सुधार किया जाएगा और भागीदारी में कौन कौन है, छात्र, अभिभावक अभिभावक और टीचर इसमें भागीदारी में शामिल है। नेक्स्ट सवाल है कि 5 जनवरी 2022 को केंद्र सरकार ने भारत में चीते की पुनः वापसी हेतु कार्य योजना शुरू की है। इसके तहत अगले पाँच वर्षों में कितने चीते, चीतों को लाया जाएगा? तो 50 कहाँ से नाम्बी, जो नाम्बिया है, ठीक है, नामीबिया है तथा दक्षिण अफ्रीका से लाया जाएगा। और ये चीते कहाँ पे रखे जाएंगे? तो ये सबसे पहले मध्य प्रदेश के कुनो राष्ट्रीय उद्यान में रखे जाएंगे। तो कुनो नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे याद रखें, ये भी मध्य प्रदेश में। तो यहाँ से सवाल ये भी बन सकता है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि पाँच जनवरी 2022 को, पाँच जनवरी 2022 को आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने, मंत्रिमंडलीय मंडलीय समिति ने ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर चरण दो पर योजना की मंजूरी दी है। ये चरण कितने राज्यों से संबंधित है? सात राज्यों से संबंधित है। नाम है इसका गुजरात, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, केरल, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु, जिसमें बी, जिसमें 20 गीगावाट का लक्ष्य है अगले पाँच वर्षों तक। नेक्स्ट सवाल, भारत ने कब तक ऊर्जा स्वतंत्रता का लक्ष्य रखा है? दो हज़ार सैंतालीस तक। भारत ने कब तक कार्बन तटस्थता का लक्ष्य रखा है? 2070 तक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य कब तक रखा है? वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक। सार्थक पहल का संबंध किससे है? तो ये शिक्षा मंत्रालय से है और इसमें क्या होगा? समग्र विकास होगा किसका? छात्र और शिक्षक का। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के बाद 2020 में आई है और किस समिति की सिफारिश पर, ध्यान रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिश पर, जहां टेन प्लस टू के स्थान पर अब क्या होगा, पाँच plus three plus three plus four पर आधारित ये होगा। दो जनवरी 2022 को नरेंद्र मोदी ने कहां पर मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी? मेरठ, उत्तर प्रदेश में। किसने भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी के चौबीसवें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? वीरेंद्र सिंह पठानिया। बीएसएफ के वर्तमान महानिदेशक कौन है? पंकज कुमार सिंह है। सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने? एस एल थाउसेन, कुलदीप सिंह के स्थान पर। असम राइफल के प्रमुख कौन है? प्रदीप चंद्र नैयर। और सी I S F के प्रमुख वर्तमान में कौन है? शीलवर्धन सिंह। एनडीआरएफ के जो प्रमुख वर्तमान में कौन है? अतुल कारगार। हाल ही में कहाँ पर राइट टू पी अभियान शुरू किया गया? नागपुर। ये है कहाँ? महाराष्ट्र में। पब्लिक टॉयलेट को सुलभ हो, ठीक है, पब्लिक टॉयलेट क्या हो, सुलभ हो एवं स्वच्छ हो, इसका यह उद्देश्य है। प्रोजेक्ट बोल जिसमें का उद्देश्य बांस के उत्पादन से संबंधित है और ये शुरू कहाँ हुआ है? उदयपुर, राजस्थान से। वाराणसी से कौन सी योजना शुरू होती है जिसकी घोषणा बजट के अंदर में की गई है? आत्मनिर्भर भारत स्वस्थ भारत योजना। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हाल ही में कनाडा की रक्षा मंत्री किसे नियुक्त किया गया? अनीता आनंद को। एक जनवरी 2022 को किस संगठन का चौसठवां स्थापना दिवस मनाया गया? डीआरडीओ का, ठीक है, क्योंकि एक जनवरी एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को क्या होता है? डीआरडीओ की स्थापना होती है, ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना कब होती है? एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को होती है। हाल ही में किसे रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया? विनय कुमार त्रिपाठी को। वर्तमान में भारत के रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव है। सेल अर्थात steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सोमा मंडल। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया? दया प्रकाश सिन्हा को। किसके लिए? तो सम्राट अशोक के लिए। अंग्रेजी का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया? नमिता गोखले को, उनकी जो उपन्यास है थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि नैव ए कैश, ठीक है, नैव ए कैश कार्ड किसने लॉन्च किया है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। किसके लिए? तो नौसेना के कर्मचारियों के लिए। एसबीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? दिनेश खारा है। सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक कौन है? एस एल थाउसेन है। भारतीय सेना ने कहाँ पर क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना की? महू, मध्य प्रदेश में। झांसी रेलवे का नया नाम क्या रखा गया? झांसी रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या हो गया है? वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। नौसेना का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? एडमिरल आर हरिकुमार। वायुसेना के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो विवेक राम चौधरी हैं। और थल सेना के नए अध्यक्ष कौन बने? मनोज पांडे। नेक्स्ट सवाल पे तो भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? नंद किशोर सिंह ट्राई अर्थात telecom regulatory authority of India के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? पी डी बघेला। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, यहाँ पे वर्तमान में आकाशवाणी के प्रमुख कौन है? एन वेणुधर रेड्डी। किसे नवगठित सहकारिता मंत्रालय में संयुक्त सचिव पद पर नियुक्त किया गया? अभय कुमार सिंह को। और सहकारिता मंत्री कौन है? अमित शाह। ऑपरेशन देवी शक्ति का संबंध किससे? अफगानिस्तान में फंसे हुए भारतीयों को वापस वहां से निकालना। चर्चा में रहा इंद्रजाल क्या है? तो स्वदेशी ड्रोन डिफेंस सिस्टम है। चर्चा में रहा बगराम एयरफील्ड किस देश में? अफगानिस्तान में है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि भारत के पहले तरल प्राकृतिक गैस सुविधा संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? नागपुर, महाराष्ट्र में। Hundred percent LPG gas connection वाला पहला राज्य कौन सा? हिमाचल प्रदेश। भारत को कोरिया मित्रता पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया? आशा पारेख को, ध्यान रखिएगा। और इसके पहले कौन थे? Rajinikanth. Global gender gap index 2022 में भारत का कौन सा रैंक है? एक सौ रैंक है। ये रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में भारत का रैंक क्या है? 136। वहीं भुखमरी सूचकांक में ध्यान रखिएगा 2022 में इसका स्थान है भारत का एक सौ सातवां।
देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट कहाँ स्थापित हुआ? लद्दाख में। आदित्य एल वन क्या है? एक अंतरिक्ष यान जिसका मिशन सूर्य का अध्ययन करने के लिए है और यह पहला भारतीय अंतरिक्ष मिशन है। इसरो के, इसरो ने नए मिशन, इसरो ने किस मिशन के लिए विकास इंजन का तीसरा सफल परीक्षण किया है? गगनयान का। कान फिल्म महोत्सव 2022 में किसने पाम डी और पुरस्कार जीता है? ट्रायंगल्स ऑफ सैडनेस फिल्म ने। आयोजन हुआ है इसका पेरिस फ्रांस में इसका आयोजन होता है। किसका? कान फिल्म महोत्सव का। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने तीन देशों को सदस्य के रूप में शामिल किया है, मंगोलिया, तजाकिस्तान और स्विट्जरलैंड को। आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बर्कले। इसका मुख्यालय कहाँ है आईसीसी का? दुबई में। शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन मान्यता पत्र देने वाला देश का पहला जिला कौन बन गया है? धमतरी जिला छत्तीसगढ़ का। जो वन संसाधन है उन पर अधिकार वहीं के स्थानीय जनजातियों का होगा, ये उसका, इसका उद्देश्य है। भारतीय पैरालंपिक दल के थीम गीत क्या था? तो कर दे कमाल तू, ठीक है, कर दे कमाल तू को किसने लिखा था? संजीव, संजीव सिंह ने, याद रखिएगा। और पैरालंपिक दल के थीम गीत भी ध्यान रखिएगा, कर दे कमाल तू। भारतीय ओलंपिक दल के थीम गीत क्या था? लक्ष्य तेरा सामने है, और इसे किसने गाया था? मोहित चौहान ने गाया था। भारत की पहली कैटल जीनोमिक चिप का, का नाम क्या है? झिंगो, सॉरी इंडिगो, ठीक है। और इसका निर्माण किसने किया है? National Institute of Animal Biotech Hyderabad ने किया है। कैटल मछली को किस राज्य का राष्ट्रीय मछली घोषित किया गया है? सिक्किम का। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हिम तेंदुआ और काली गर्दन वाली सारस को किस राज्य का पशु एवं पक्षी घोषित किया गया? लद्दाख का। कोविड नाइन्टीन के लिए दुनिया के पहले डीएनए आधारित जैकब डी को किस कंपनी ने विकसित किया है? जायडस कैडिला कंपनी ने, जो कि एक भारत की कंपनी है। कोवैक्सीन किस कंपनी ने बनाया है? भारत बायोटेक, जो कि हैदराबाद की कंपनी है। कोविशील्ड किस कंपनी ने बनाया? Serum Institute of India Pune ने इसे डेवलप किया है। कोर्बेवैक्स किस कंपनी ने बनाया है? बायोलॉजिकल ई ने बनाया है। किस राज्य में देश का पहला ग्रीन एटीएम स्थापित किया गया? हरियाणा के गुरुग्राम में। ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित हुआ है? कुशीनगर, उत्तर प्रदेश में। भारत का पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन कौन सा है? गगनयान। भारत का पहला समुद्री मिशन कौन है? समुद्रयान। चंद्रयान टू किसने लॉन्च, किससे लॉन्च किया गया? G S L V M K three M K one से। लैंडर का नाम था विक्रम। मंगलयान किस रॉकेट से भेजा गया था? P S L V C fifty twenty five से। P S L V C twenty five से पाँच नवंबर दो हज़ार तेरह को। देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर कहाँ बनाया जा रहा है? लोथल, गुजरात में। संविधान, संस्कृति और राष्ट्र किसकी पुस्तक है जिनका, जिसका लोकार्पण उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किया था? कलराज मिश्र का है। किस मंत्रालय ने सौ दिवसीय सुजलम अभियान की शुरुआत की है? जल शक्ति मंत्रालय जल संरक्षण के लिए। वर्तमान में भारत के जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। वर्तमान में भारत के स्वास्थ्य स्वास्थ्य मंत्री कौन है? यहाँ पे मनसुख मंडाविया।
स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष किसे बनाया गया? मनसुख मंडाविया को। वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे कब मनाया जाता है? चौबीस मार्च को। और दो हज़ार बाईस की थीम क्या है? Invest to end TB saves life. Most important question ध्यान रखिएगा। टीबी हारेगा देश जीतेगा का लक्ष्य कब तक है? 2025 तक। मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य है 2030 तक। हर घर हर घर जल का लक्ष्य है 2024 तक। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किस देश की हॉकी टीम को एटीएन ग्लिच पुरस्कार से सम्मानित किया? भारत। इसके कप्तान कौन है? मनप्रीत सिंह। कोच है ग्राहम रीड और गोलकीपर है पी आर श्रीजेश। किस राज्य में बाँस औद्योगिक पार्क की आधारशिला रखी गई? असम। किन दो भारतीय शहरों के लिए यूनेस्को के ऐतिहासिक शहरी लैंडस्केप परियोजना का शुभारंभ किया है? ओरछा एवं ग्वालियर कहाँ है? मध्य प्रदेश का। प्रधानमंत्री ई हंड्रेड पायलट प्रोजेक्ट को कहाँ से लॉन्च किया गया? पुणे। ई का मतलब होता है यहाँ इथेनॉल, जो कि सबसे स्वच्छ ईंधन है। 2070 तक कार्बन तटस्थता वाला देश कौन सा होगा? भारत होगा। फोर्टीन ब्रिक्स समिट की जो अध्यक्षता दो हज़ार बाईस में किसने किया है? चाइना ने किया है। अंकटाड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? रेबेका ग्रीनस्पैन। अंकटाड का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट सवाल पे आता है, ई अमृत पोर्टल का संबंध किस संगठन से? नीति आयोग से है। नीति आयोग की स्थापना कब होती है? एक जनवरी 2015 को। नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी। और इसके जो वर्तमान जो सीईओ कौन है? परमेश्वर परमेश्वरन अय्यर हैं। ये चार पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। एक तो ई अमृत पोर्टल का संबंध नीति आयोग से ही ध्यान रखिएगा। सात हजार एक दिवसीय रन बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई? मिताली राज। हालांकि हाल ही में इन्होंने संन्यास भी ले लिया है। और दस हजार रन बनाने वाली भी पहली भारतीय क्रिकेटर कौन है? ओवरऑल में मिताली राज है। वर्ष 2022 में सिपरी द्वारा प्रकाशित नवीनतम सैंड वेयर डेटाबेस में 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? अमेरिका रहा। भारत तीसरे स्थान पर रहा है। ठीक, नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। चर्चा में रहा H L D O two two eight क्या है? नागरिक एक विमान है। नागरिकों को ऐसे स्थान पर ले जाएगा जहां बाई रोड नहीं जा जा सकता है। H L D O two two eight क्या है? एक नागरिक विमान है। एशिया का सबसे लंबा और विश्व का पांचवा सबसे बड़ा हाई स्पीड ट्रैक का उद्घाटन कहाँ किया गया? पीथमपुरा, इंदौर, मध्य प्रदेश में। ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र कहाँ स्थित है? ध्यान रखिएगा लखनऊ। ब्रह्मोस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, ये भी ध्यान रखिएगा। सिंधु ताई सपकाल का चार जनवरी 2022 को निधन हो गया। वे किस क्षेत्र से संबंधित सामाजिक कार्यकर्ता थी? दो हज़ार इक्कीस में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। महाराष्ट्र की मदर टेरेसा के नाम से जाना जाता है और अनाथ बच्चों की माँ से यह प्रसिद्ध थी। हाल ही में उड़ीसा का कौन सा जिला पहला बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया गया? गंजम जिला। करी अभियान या निर्भय पहल इसका नाम दिया गया। बारह से अठारह साल तक की बालिका अगर पाँच दिन तक स्कूल में अनुपस्थित रहेंगी तो इनकी इसकी सूचना तुरंत प्रशासन को दी जाएगी। भारत की पहली महिला क्रिकेटर कमेंटेटर जिनका हाल ही में निधन हो गया, इनका नाम है चंद्रा नायडू। भारत की पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट जिनका हाल ही में निधन हो गया, डॉक्टर पद्मावती।
नेक्स्ट सवाल पे आता है कि सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध किससे है? तो चिपको आंदोलन से है। उत्तराखंड में इन्होंने ये आंदोलन शुरू किया था। इनका हाल ही में निधन हो गया और इसी के तर्ज पर एक चिपको आंदोलन हुआ था जो कि साउथ में कर्नाटक में है। वनों की कटाई को रोकना इस आंदोलन का उद्देश्य था। भारत का पहला राज्य धुआं मुक्त और एलपीजी युक्त है हिमाचल प्रदेश। रेबीज मुक्त भारत का पहला राज्य कौन सा है? गोवा। टीबी मुक्त भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप। हाल ही में अंकटाड की पहली महिला अध्यक्ष किसे बनाया गया? रेबिका ग्रीनस्पैन। मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 किसे मिला है? तो गीतांजलि श्री को। उपन्यास किस लिए? तो टॉम ऑफ सैंड के लिए, जो कि एक हिंदी में लिखी गई पुस्तक है, तथा इसका जो अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया है? डेजी रॉकवेल, जो कि अमेरिका की हैं। ठीक है, इनको भी ये पुरस्कार मिला है संयुक्त रूप से। विश्व बैंक का शिक्षा सलाहकार किसे बनाया गया? रंजीत सिंह दिसाले को। वर्ष 2032 के ओलंपिक खेल कहाँ पे आयोजित किए जाएंगे? ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि किस राज्य में दुनिया के पहले अनुवांशिक रूप से संशोधित रबर का पौधा लगाया गया? असम। भारतीय सेना ने किस राज्य में पहला हरित पहला हरित और सौर हरित सौर ऊर्जा दोहन संयंत्र का उद्घाटन किया? सिक्किम में। माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान सीईओ कौन है? सत्य नडेला। अमेजॉन के वर्तमान सीईओ कौन है? एंडी जेसी। गूगल के वर्तमान सीईओ सुंदर पिचाई। चर्चा में रही लॉरेल हर्बर्ट कौन है? तो एक ट्रांसजेंडर एथलीट न्यूजीलैंड के रहने वाली और टोक्यो ओलंपिक 2000 टोक्यो ओलंपिक में के पहले ट्रांसजेंडर एथलीट हैं लॉरेल हर्बर्ट, तो ध्यान रखिएगा। लॉरेल हर्बर्ट कौन थी? ट्रांसजेंडर एथलीट जो कि टोक्यो ओलंपिक में पार्टिसिपेट की थी। हाल ही में चीन के वैज्ञानिक ने यूरेनियम के सबसे हल्के रूप की खोज की, इसका नाम है यूरेनियम 214। यूरेनियम को इलो केक भी कहा जाता है। कोरोना के इलाज के लिए drug two deoxy D glucose two D दवा को आपातकालीन मंजूरी दी है। यह दवा किस संस्था ने विकसित किया? डीआरडीओ ने किया है कोविड नाइन्टीन की ग्रोथ को रोकने के लिए। विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 किसे मिला है? सिंथिया रोंसेजवेक को। कौन सा राज्य जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य बन गया? राजस्थान। ओलंपिक का नया आदर्श वाक्य क्या है? C T S, L T S, four T S और कम्यूटर। ये जो कम्यूटर जो है ना, ये नया वर्ड इसमें ऐड हुआ है। टोक्यो ओलंपिक का आदर्श वाक्य क्या था? United by emotion. भारतीय तटरक्षक अपतटीय गश्ती पोत सजग को कमीशन किया गया। इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा किया गया है। विटली अवार्ड 2022 किसे दिया गया? चारुदत्त मिश्र को भारत में हिम तेंदुआ के संरक्षण के लिए। कोवैक्स संगठन से जुड़ने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? पंजाब। चीन का ताइवान वन मिशन चर्चा में रहा, यह संबंधित है मंगल मिशन से। मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला रोवर जुरोंग रोवर चाइना का ही था और लॉन्ग मार्च मैच फाइव रॉकेट से ये प्रक्षेपित किया गया था। हाथी मिर्च का जीआई टैग किसे मिला है? मणिपुर को। सोजत की मेहंदी का जीआई टैग मिला पाली राजस्थान को। तेजपुर की लीची का जीआई टैग किसको मिला है? असम को।
जुडीमा वाइन का जीआई टैग मिला असम को। काला चावल जिसको चकाओ कहते हैं का जीआई टैग मिला है मणिपुर को। वाड़ा कॉलम चावल तथा सफ़ेद प्याज प्याज का जीआई टैग मिला महाराष्ट्र को। लौंग का जीआई टैग मिला कन्याकुमारी तमिलनाडु को। पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सी? केवड़िया, गुजरात। गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन है? भूपेंद्र पटेल। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ कौन बने? विनय कुमार त्रिपाठी। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष 2022 में कौन बनी? अलका मित्तल। ट्विटर के नए सीईओ कौन है? हालाँकि अभी पराग अग्रवाल थे, लेकिन अब क्या है ये, इनको क्या है, ट्विटर एलन मस्क के द्वारा इनको हटा दिया गया, तो ये ध्यान में रखिएगा। इनके जो आप फिलहाल अभी जो क्वेश्चन आएगा आपके यही आएगा कि कौन थे, ठीक है। चलिए, समृद्ध योजना का संबंध किससे है? तो स्टार्टअप को गति देना, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं electronics and information technology ministry की ये पहले ध्यान रखिएगा समृद्ध योजना। कर्नाटक का, कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल कहाँ स्थापित हुआ है? मंगलुरु। यह भारत का छठा एलएनजी टर्मिनल है। सिंगापुर कंपनी की सहायता से ये स्थापित हुआ है, ध्यान रखिए कौन सी company? Singapore company LNG terminal, ठीक है। कर्नाटक का नवीनतम जिला कौन सा है? विजयनगर इकतीसवां जिला है। भारत का पहला एलएनजी टर्मिनल कहाँ पे स्थापित हुआ? नागपुर में, ठीक है। भारत का पहला एलएनजी टर्मिनल जो स्थापित हुआ नागपुर महाराष्ट्र में, ठीक है। लेकिन कर्नाटक का पहला जो एलएनजी टर्मिनल है मंगलुरु में, लेकिन ये भारत का छठा टर्मिनल होगा। सात से आठ जनवरी 2022 को ई प्रशासन पर चौबीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? हैदराबाद। चौबीसवां नंबर का ये था, ध्यान रखिएगा। थीम क्या थी? महामारी के बाद डिजिटल प्रशासन। ई कैबिनेट प्रणाली को ला, लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? हिमाचल प्रदेश। ई लोक अदालत प्रणाली को लागू करने वाला पहला राज्य है छत्तीसगढ़। हाल ही में जारी सुशासन सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? गुजरात। हाल ही में कौन सा राज्य ओडीएफ प्लस गाँव की संख्या में पहले स्थान पर रहा? तेलंगाना 97 परसेंट के साथ। पीएम एक्सीलेंस अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? लोक प्रशासन के क्षेत्र में, ठीक। इसमें कुल 18 अवार्ड होंगे और इनाम की राशि जो होगी, इनामी राशि 20 लाख रुपए होगी। संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 किसे दिया गया? दामोदर मौजे को, कोंकणी भाषा के, के लिखा गया, ध्यान रखिएगा। 5 जनवरी 2022 को केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ठीक है, विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की थीम को लॉन्च किया। यह दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को और इसी दिन सीवी रमन को सीवी रमन ने रमन प्रभाव की खोज की थी, ठीक है, और 1930 में इसी खोज के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की थीम क्या है ये भी ध्यान रखिएगा, दीर्घकालीन भविष्य के लिए विज्ञान और तकनीक का एकीकृत दृष्टिकोण। तो दोनों क्वेश्चन आपस में इंपॉर्टेंट है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस का मनाया जाता है 2 फरवरी को और 2022 की थीम क्या है? Wetland action for people and nature. एक सवाल पे आते हैं कि 1 जनवरी 2022 को से किस देश ने यूरोपियन संघ की अध्यक्षता ग्रहण की है? फ्रांस ने की है 1 से 30 जून तक और इसकी थीम थी रिकवरी स्ट्रेंथ, ठीक है।
यूनेस्को की अमूर्त धरोहर सूची में, ठीक है, यूनेस्को की अमूर्त धरोहर की सूची में भारत का स्थान कौन सा है? चौदहवां स्थान है और इसमें कौन सा शामिल है? दुर्गा पूजा वेस्ट बंगाल का। जनवरी 2022 को इंटरनेशनल सोलर सोलर अलायंस में शामिल होने वाला एक सौ बावनवां देश कौन सा है? एंटीगुआ और बरमूडा। एक सौ एकवां देश था यूएसए। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के वर्तमान महानिदेशक कौन है? अजय माथुर। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के नवीनतम सदस्य कौन है? आईएमएफ का जो नवीनतम सदस्य है वो है एंडोरा, एक सौ नब्बेवां देश है इसका सदस्य, ठीक। संयुक्त राष्ट्र संघ का नवीनतम सदस्य कौन है? दक्षिण सूडान, वन नाइन्टी थर्ड क्रम का है। न्यू डेवलपमेंट बैंक का नवीनतम सदस्य कौन सा है? मिस्र या इंग्लिश में इसको कहते हैं इजिप्ट। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 में, टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाला सबसे छोटा देश कौन था? बरमूडा। और बरमूडा की राजधानी हैमिल्टन। और यहाँ के खिलाड़ी कौन थे? फ्लोरा डफी, जो कि एक महिला खिलाड़ी थी और इन्होंने गोल्ड जीता था, ध्यान रखिएगा। भारत का पहला स्वदेशी सर्वर का नाम क्या है जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया? रुद्र। और इसे इसे किसके द्वारा विकास किया गया? मीटी द्वारा, अर्थात ministry of electronics and information technology plus C DAC के द्वारा इसे विकसित किया गया है। पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? पुडुचेरी। थीम क्या था? सक्षम युवा सशक्त भारत। हाल ही में दुनिया का सबसे ऊंचे रेत महल का निर्माण किस देश में किया गया? डेनमार्क में। हाल ही में अंटार्कटिका से दुनिया का सबसे विशाल हिमशैल टूटकर अलग हुआ, इस हिमशैल का नाम क्या था? ए सेवेंटी सिक्स। चीनी सेना की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए लद्दाख और एलएसी के इलाकों में हेरॉन ड्रोन तैनात किया किए जाएंगे। यह किस देश से आयात होंगे? इसराइल से होंगे। किस राज्य सरकार ने मिशन निर्यातक बनो शुरू किया? राजस्थान ने। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया? अरुण कुमार मिश्रा को। अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन है? विजय संपाला। सीबीआई के प्रमुख कौन है? सुबोध कुमार जायसवाल। नीति आयोग के द्वारा जारी 2022 में सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? केरल। अंतिम पर रहा है बिहार, ठीक। किस मंत्रालय के तहत युवा प्रधानमंत्री योजना की शुरुआत की गई? शिक्षा मंत्रालय। और युवा का फुल फॉर्म क्या होगा? Young upcoming and versatile authors. एक सवाल पे आते हैं कि नेशनल पावर कॉरपोरेशन अर्थात एनटीपीसी लिमिटेड ने देश में 25 मेगावाट का सबसे बड़ा फ्लोटिंग, ठीक है, floating solar power plant project कहाँ शुरू किया? विशाखापत्तनम, पत्तनम, आंध्र प्रदेश में। कोप्पल टॉय क्लस्टर जो देश का पहला खिलौना निर्माण क्लस्टर है किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में। जनवरी 2022 में किस मध्य एशियाई देश में ईंधन की बड़ी कीमतों के कारण आपातकालीन की घोषणा किया गया था? कजाकिस्तान। जनवरी 2022 में किस मध्य एशियाई देश में ईंधन की कमी, ईंधन की बड़ी कीमतों के कारण आपातकाल की घोषणा किया गया था? ये भी कजाकिस्तान होगा। भारत ने 2030 तक कितनी नवी नवीकरणीय ऊर्जा का लक्ष्य रखा है? 450 गीगावाट। 2022 में इसका लक्ष्य 175 गीगावाट। 6 जनवरी 2022 को किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री प्रताप सिंह राणे को राज्य मंत्रिपरिषद में आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया? गोवा।
जनवरी 2022 में सी ड्रैगन 2022 बहुराष्ट्रीय अभ्यास कहाँ शुरू हुआ? प्रशांत महासागर में हुआ है। जनवरी 2022 में शंघाई सहयोग संगठन के नए महासचिव कौन बने? झांग मिंग बने हैं। ब्लू बुक जो कि हाल ही में खबरों में थी, किस सशस्त्र बल समूह का मैनुअल है? एसपीजी अर्थात स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप का। सात जनवरी 2022 को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में जल संरक्षण के प्रयासों के लिए किस राज्य सरकार को प्रथम पुरस्कार दिया गया? उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है, राजस्थान तीसरे पर तमिलनाडु। जल शक्ति मंत्रालय का गठन कब होता है? 2019 में होता है। इसके पहले मंत्री बनते हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। भारत का नवीनतम मंत्रालय कौन सा है? बना है सहकारिता मंत्रालय और इसके मंत्री कौन है? अमित शाह। आयशा मलिक किस देश की पहली महिला सुप्रीम कोर्ट की जज होंगी? ये पाकिस्तान की होंगी। प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? 9 जनवरी को। 2022 में सत्रहवीं बार मनाया गया है और 2003 से ये शुरू होता है। 9 जनवरी 2015 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस आते हैं। इसी के उपलक्ष्य पर 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। 7 जनवरी 2022 को खादी और ग्रामोद्योग, खादी और ग्रामोद्योग ने देश की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन कहाँ लॉन्च की है? गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश में। खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने? मनोज कुमार बन गए हैं। और अगर बात करें इसकी स्थापना किस अधिनियम के तहत होती है? 1956 के अधिनियम से इसकी स्थापना होती है। देश का पहला ग्रीन म्युनिसिपल बॉन्ड किसने जारी किया? गाजियाबाद नगर निगम ने। किसने राजस्थान के उदयपुर में प्रोजेक्ट बोल प्रारंभ किया? खादी ग्राम उद्योग ने। उद्देश्य क्या? बांस के उत्पादन को बढ़ावा देना। इसकी स्थापना होती है के के वी आई सी की स्थापना होती है उन्नीस सौ छप्पन के अधिनियम से। उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरी पंचवर्षीय योजना के समय इसकी स्थापना होती है। के वी आई सी का फुल फॉर्म क्या होगा? Khadi and village industrial industries commission. Jaisalmer में प्रोजेक्ट बोल किसने शुरू किया? के वी आई सी अर्थात खादी ग्राम उद्योग ने बी एस एफ के सहयोग से। बी एस एफ के वर्तमान जो प्रमुख कौन है? पंकज कुमार सिंह है। जनवरी 2022 में किसे ओपेक का नया महासचिव बनाया गया है? हैतल अल घिस, जो कि कुवैत के हैं। कुवैत की राजधानी क्या है? Kuwait city. T multiply two award 2022 किसे दिया गया? सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को, तमिलनाडु। ये कहाँ है रिजर्व है? तमिलनाडु में है। ओमिक्रॉन क्या है? दक्षिण अफ्रीका से आया कोविड नाइन्टीन का वेरिएंट है जिसका नाम है V dot one dot one V dot one V dot one dot one dot five two nine है, ठीक। ओमिक्रॉन की टेस्टिंग के लिए पहली स्वदेशी किट का नाम क्या? ओमिश्योर। काजिंद युद्ध अभ्यास 2022, ठीक है। काजिंद युद्ध अभ्यास 2022 किन दो देशों के बीच में? भारत और कजाकिस्तान के बीच में। डस्टलिक एक्सरसाइज किन दो देशों के बीच में होता है? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में। खंजर एक्सरसाइज होता है भारत और किर्गिस्तान के बीच में। अम्फान के ये ये एक प्रकार का युद्ध अभ्यास है, ये भारत के तीन विंगों के बीच हुआ है, जैसे थल सेना, वायुसेना और नौसेना के बीच में वो आयोजन होता है अंडमान और निकोबार में। समुद्र शक्ति तथा गरुड़ जो है ये किस देश के बीच में होता है? तो समुद्र शक्ति और गरुड़ जो अभ्यास है ये होता है आपका भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है, ठीक।
समुद्र शक्ति और गरुड़ शक्ति। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि कोंकण एक्सरसाइज किसके बीच में होता है? भारत और इंग्लैंड के बीच में होता है। वरुण एक्सरसाइज जो होता है भारत और फ्रांस के बीच में होता है। सिम्बेक्स जो होता है भारत और सिंगापुर के बीच में होता है। टू प्लस टू वार्ता करने वाला पहला गैर क्वाड देश कौन सा है? रशिया है। जनवरी 2022 में शंघाई सहयोग संगठन का नया महासचिव बने झांग मिंग। शंघाई सहयोग संगठन की आतंकवाद विरोधी युद्धाभ्यास का नाम है पाब्बी। कौन सा देश जीवाश्म मुक्त स्टील का निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया? स्वीडन। कौन सा शहर देश का पहला वाटर प्लस सिटी बन गया है? इंदौर, मध्य प्रदेश। गाइस जैसा कि।